Hello दोस्तों, welcome back to the channel Param I A S the virtue of humanity. Today we will talk about only only the Twitter campaign. Okay, क्या है Twitter कैंपेन, कब होगा, कैसे करेंगे, तो इसके बारे में हम थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। बहुत ही सेंसिटिव टॉपिक है और ये सभी के लिए है। ऐसा नहीं है कि आप स्टूडेंट हो तभी है, आप टीचर हो तभी है, ऐसा नहीं है। ये कैंपेन हर किसी के लिए है क्योंकि डायरेक्ट इनडायरेक्ट हर कोई इससे जुड़ा हुआ है। ठीक है, तो सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं आपको करना क्या है। आपको करना ये है कि आपको ये हैशटैग यूज करना है। You will use this hashtag only, hashtag M O D I Modi underscore R O J G A R underscore D O दो, हैशटैग modi rojgar do. ये हैशटैग आपको यूज करना है और ट्वीट करना है और रिट्वीट करते रहना है। ठीक है, कब करना है? ट्वेंटी फिफ्थ फरवरी ग्यारह बजे सुबह। ठीक है, अब ये ऐसा कुछ फिक्स नहीं है कि आपको सिर्फ पच्चीस फरवरी को करना है। आपने अगर आज Twitter विजिट किया होगा, येस्टरडे विजिट किया होगा, तो चल रहा है, ये काफी दिनों से चल रहा है। सो आपको ये करते रहना है, पच्चीस के बाद भी करते रहना है, स्टॉप नहीं करना है। ठीक है, आप सभी को समझ आ गया क्या करना है। आपको यही हैशटैग यूज करना है, स्पेलिंग का ध्यान रखें, अंडरस्कोर का ध्यान रखें, and this hashtag only you have to use, hashtag Modi underscore Rozgar underscore दो। ये हैशटैग आपको यूज करना है पच्चीस फरवरी सुबह ग्यारह बजे से। और जितने भी जितने भी टीचर, स्टूडेंट, जो भी जितने भी टीचर आपके लिए वीडियो बना रहे हैं, इस टॉपिक पे वीडियो बना रहे हैं, इस हैशटैग को सपोर्ट कर रहे हैं, आप उनकी वीडियो को वायरल कर दो, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करो। और सिर्फ आप ही मत ट्वीट करो, आप करो, अपने दोस्तों को बोलो, भाई बहनों को बोलो, माता पिता को बोलो, हर किसी को बोलो ट्वीट करने के लिए। अगर उनका Twitter अकाउंट नहीं है, प्लीज़ मेक श्योर आप अपना Twitter अकाउंट बना लें। बट पच्चीस फरवरी को ये मास मूवमेंट जो Twitter का कैंपेन है, ये किसी भी हाल में सफल करना है और हमें एकजुट होकर करना है। ऐसा नहीं है कि यार मैं तो प्रिपरेशन करता नहीं हूँ, मेरे लिए नहीं है, मैं एसएससी नहीं करता, मैं रेलवे करता हूँ, मैं रेलवे नहीं बैंकिंग करता हूँ, ये नहीं करना है। ठीक है, आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन करते हो, आप भले ही पीसीएस और UPSC लेवल की प्रिपरेशन करते हो, but please support this movement and tweet as much as you can, right.
यहाँ पे कुछ पॉइंटर्स मैंने नोट डाउन किए हैं जिस पे थोड़ा सा डिस्कशन हम कर लेते हैं। सबसे बड़ा जो डिस्कशन का टॉपिक है भाई साहब ये है C G L two thousand nineteen. ये सी जी एल तो मतलब ऐसा डिस्कशन का इस बार टॉपिक बन गया है कि क्या ही करें, किसी को समझ नहीं आ रहा है, ना स्टूडेंट को समझ आ रहा है, टीचर को समझ आ रहा है, और कमीशन वाले को तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा है कि वो कर क्या रहे हैं। मतलब ग्रेजुएट लेवल के एग्जाम में नर्सरी वाला पेपर दे सेट कर रहे हैं और उसके बाद normalization लगा रहे हैं और बच्चों का करियर खा गए हैं। अभी इसके बारे में मैं थोड़ा सा आपको बाद में बात करती हूँ। सबसे पहले आप यहाँ पे देखो एग्जाम कैलेंडर प्रोसेस क्या होनी चाहिए जो कमीशन की तरफ से होना चाहिए। एक प्रॉपर फॉर्मेट में एग्जाम कैलेंडर रिलीज होना चाहिए, ठीक है, जैसे UPSC करती है। अब UPSC का एग्जाम्पल ले, ही ले सकते हैं क्योंकि वो स्ट्रीम लाइन चलती है। UPSC के बच्चे को पता होता है कि एक साल वो प्रिपरेशन करेगा और एक साल एग्जाम प्रोसेस में लगेगी। अगर उसकी प्रिपरेशन अच्छी रही है तो उसकी सिलेक्शन निश्चित है, मतलब दो साल के अंदर उसका जॉब फिक्स है, है ना। बट यहाँ देखो एसएससी ले लो, रेलवे ले लो, मतलब उसकी पाँच साल के बाद भी जॉब फिक्स है कि नहीं वो स्टूडेंट नहीं कह सकता। पंचवर्षीय योजना भी फेल है इसके सामने, पाँच साल में भी नहीं बच्चों का जॉब लग रहा है। तो सबसे पहले I think ये स्ट्रीमलाइन करने की ज़रूरत है। एग्जाम कैलेंडर एक प्रॉपर फॉर्मेट में होना चाहिए। आपकी कब नोटिफिकेशन निकली है, कब निकलनी है, कब आपकी टीयर वन होनी है, सी बी टी वन होनी है, कब फेज़ वन होना है, कब आपका फेज़ टू होना है, कब आपका इंटरव्यू प्रोसेस होगा और कब आपकी ज्वाइनिंग होगी। एटलीस्ट स्टूडेंट के पास ये उम्मीद तो रहे कि जब वो पढ़ाई कर रहा है तो कितने महीनों में, कितने सालों में उसका जॉब होने वाला है। यहाँ तो बच्चा पढ़े जा रहा है, पढ़े जा रहा है, पढ़े जा रहा है। जिस भी स्टूडेंट ने दो हज़ार तेरह के बाद प्रिपरेशन स्टार्ट की होगी, आज वो उसकी स्थिति दूरदर्श मतलब उसकी तो दुर्दशा हो चुकी है एग्जाम के मामले में, क्योंकि प्रोसेस ही मतलब अजीब ही हो चुका है। सत्रह अठारह के बाद तो मतलब बुरा हाल है, बुरा हाल है, ठीक है। तो I think ये सबसे पहले एग्जाम कैलेंडर प्रॉपर फॉर्मेट में आना चाहिए। उसके बाद ये सिंगल शिफ्ट में एग्जाम क्यों नहीं होते हैं, मुझे ये नहीं समझ आता है। हर जगह हर जगह हम यही कहते हैं digital India, digital India, digital India. What is digital India? क्या हाथ में मोबाइल आना, इंटरनेट आना, फेसबुक आना, इंस्टा चलाना, this is what you call a digital India? No, right? It is not digital India. Facebook और इंस्टा चलाना is not a digital India. हम फाइव जी की बातें कर रहे हैं, डिजिटल इंडिया, डिजिटल इंडिया, सिर्फ डिजिटल इंडिया की बातें कर रहे हैं, और इस डिजिटल इंडिया में एक सिंगल शिफ्ट में एग्जाम नहीं हो सकती, एक सिंगल शिफ्ट में एग्जाम नहीं हो सकती, बताओ, जिसमें कुछ लाख बच्चों का एग्जाम लेना है, बस एक आध लाख बच्चे होंगे जिनका पूरे देश में जिनका एग्जाम लेना है, और इस डिजिटल इंडिया में हम एक लाख बच्चों का एग्जाम एक शिफ्ट में नहीं ले रहे हैं। भाई काहे का डिजिटल इंडिया है, कैसा डिजिटल इंडिया है? शिफ्ट बाय शिफ्ट ये हर शिफ्ट में एग्जाम ले रहे हैं, और उसमें भी इनका रोना देखो कि हर शिफ्ट का पेपर एकदम जमीन आसमान का डिफरेंस होता है। किसी शिफ्ट में पेपर एकदम टफ आ जाता है और किसी शिफ्ट में पेपर एकदम नर्सरी लेवल का आता है।
मतलब ये क्या है, एक लेवल का क्वेश्चन भी नहीं सेट हो सकता है। जो लोग क्वेश्चन सेट करने वाले हैं, पेपर सेट करने वाले हैं, क्या उनसे एक लेवल का क्वेश्चन सेट नहीं हो सकता कि अगर तीन शिफ्ट में एग्जाम हो रही है तो तीनों शिफ्ट का लेवल एक हो? नहीं हो सकता। या नहीं हो रहा है तो बहुत सारे इंस्टीट्यूट हैं जहाँ पे बहुत सारे टीचर पढ़ाते हैं, आप उनमें से किसी को बुला लो, फ्री में वो पेपर सेट करके जाएंगे और लेवल का पेपर सेट करके जाएंगे। ग्रेजुएशन लेवल का एग्जाम, सीजीएल लेवल का एग्जाम ले रहे हो आप, ग्रेजुएट लेवल का एग्जाम है और पेपर तो आप मतलब नर्सरी वाला दे रहे हो, और उसमें फिर उसमें भी बच्चे की गलती है कि आपको पेपर इजी आया है, उसमें आपकी गलती है, आपने दो सौ में से दो सौ सॉल्व किए हैं, ये आपकी गलती है। क्या सिस्टम है। तो I think ये ध्यान देना चाहिए, एक शिफ्ट में पेपर करना चाहिए, ठीक है। उसके बाद ये इसको कहेंगे हम, इसको कुछ कहने की बात है, पेपर लीक और चीटिंग, ये हम कहेंगे, हम बताएंगे कमीशन को कि आपको इस पे ध्यान देना है। कमीशन जो भी एग्जाम करा रही है, जो उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, उनको ध्यान देना चाहिए ना कि भाई पेपर लीक ना हो। बीपीएससी का लेवल, पीसीएस लेवल का पेपर लीक हो जाता है, बताओ अभी और किसी एग्जाम की क्या बात करें, State PCS का ये हाल रहेगा। मतलब सारे State PCS का हाल बुरा है, बहुत बुरा है, सारे State PCS का हाल बुरा है। जब ऑफलाइन पेपर होते थे तो वहां पे बोला जाता था कि पेपर लीक हो जाता है, इसकी वजह से ऑनलाइन एग्जाम्स आए। अब ऑनलाइन एग्जाम में भी पेपर लीक हो रहा है, फिर तो बहुत बड़ा लूप होल है, फिर तो लूप होल है, या तो आप जानबूझ के करा रहे हो या हो रहा है, क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, ये तो आप समझो। इस पे स्टूडेंट क्यों इसकी भरपाई करें, ये तो कहने की बात ही नहीं है पेपर लीक और चीटिंग वाली, बट ठीक है, यहाँ पे ऐड किया है मैंने जो बहुत ज़रूरी है। और ये वेटिंग लिस्ट और रैंक लिस्ट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। वेटिंग लिस्ट और रैंक लिस्ट आएगा तो स्टूडेंट को ये पता रहेगा कि हाँ मैं कहाँ एग्जिस्ट कर रहा हूँ, मुझे अगले एग्जाम के लिए जाना है या मुझे यहाँ पे स्टिक रहना है। अब स्टूडेंट को पता ही नहीं होता है, रिजल्ट दे दिया जाता है, ना मार्क्स पता होता है, ना कुछ पता होता है, ना कोई लिस्ट आती है, ना रैंक लिस्ट आती है, ना वेटिंग लिस्ट आती है, कुछ भी नहीं आती है। अब स्टूडेंट का काम क्या है, वो मर मर के पढ़ाई करे, फॉर्म भरे, एग्जाम देने जाए, एग्जाम दे के आ जाए, उसके बाद वो एग्जाम के बारे में भूल जाए और वो अब फिर अगले साल के एग्जाम की प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर दे। ये करना है इस स्टूडेंट को, ऐसा ये चाह रहे हैं, ऐसा ये कमीशन चाह रही है, ऐसे जो प्रोसेस ये चल रही है ना एग्जाम प्रोसेस की, ये ऐसा ही चाह रहे हैं स्टूडेंट को। बट ऐसा तो नहीं चलेगा ना यार, एक स्टूडेंट तीन साल, चार साल, पाँच साल अपना पूरा जी जान से झोंक देता है इसमें, और फिर वो इतना ड्रेन हो जाता है कि मेंटल स्टेटस स्ट्रेस से गुजर रहा होता है। सो वेटिंग लिस्ट और रैंक लिस्ट को निकालना है। नंबर ऑफ वैकेंसीज क्लियर होनी चाहिए। आप जब नोटिफिकेशन निकाल रहे हो तो पता होना चाहिए कि कितनी वैकेंसी है, वो वही नहीं पता होता है, वैकेंसी ही डिक्लेयर नहीं होती है। नोटिफिकेशन, सिर्फ नोटिफिकेशन निकाल देने से रोजगार मिल जाता है क्या? सिर्फ नोटिफिकेशन निकाल देने से फाइनल जॉब मिल जाती है क्या? नहीं मिलती है। उसके बाद भी स्टूडेंट को चार पाँच साल तक धक्के खाने पड़ते हैं, चार पाँच साल तक मेंटल स्ट्रेस से गुजरना पड़ता है, फिर भी उसके बाद भी उसकी जॉब होगी कि नहीं इसकी श्योरिटी नहीं है, कंफर्मेशन नहीं है। एग्जाम प्रोसेस को ठीक करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बहुत पेनफुल है ये एग्जाम प्रोसेस, बहुत ज़्यादा पेनफुल है। अब आप मुझे ये बताओ, दो हज़ार अठारह का C G L का पेपर अभी भी क्लियर नहीं हुआ है, आज दो हज़ार इक्कीस चल रहा है। मतलब क्या प्रोसेस है, स्टूडेंट को क्या करना है, कहाँ जाना है, कितनी वैकेंसी है नहीं है, किस दिशा में जाना है, कुछ नहीं कहना है, कुछ बताना ही नहीं है। उसके बाद भी दो सौ में से दो सौ नंबर ला के भी बच्चों का सिलेक्शन नहीं होगा। माता पिता पूछेंगे बेटा कैसा एग्जाम गया, पापा मेरा तो अच्छा गया है पेपर, एक सौ नब्बे सॉल्व करके आए हूँ, एक सौ पंचानवे सॉल्व करके आए हूँ, लेकिन जब रिजल्ट आती है लिस्ट में नाम नहीं है। वो अपने पिताजी को क्या बताएगा, वो क्या बताएगा कि कौन से normalization का शिकार हो गया हूं मैं, क्या बताएगा वो? चलो इसकी तो बाद में बात करते हैं। ये तो बहुत बड़ा फ्रॉड चल रहा है, ये करेक्ट करेक्ट क्वेश्चन करने वाला जो है ना, बहुत बड़ा धांधली है, है ना। पहली चीज ये कि आप एक लेवल का क्वेश्चन ही सेट करते हो इतने शिफ्ट का, ठीक है, चलो वहां एडजस्ट किया। दूसरी चीज क्या है कि आप सौ क्वेश्चन बनाते हो, उसमें भी दस क्वेश्चन आपके गलत होते हैं। मतलब कहाँ से क्वेश्चन सेट करने वाले आते हैं कि जो इतने क्वेश्चन गलत होते हैं। जब कोई क्वेश्चन बना रहा होता है तो ऑब्वियसली उसका आंसर भी साथ साथ बना रहा होता है। आंसर तो कभी रिलीज ही नहीं किया जाता, आंसर तो रिलीज करो कम से कम, अपने आप को स्टूडेंट जज कर ले एक्चुअल मायनों में, आपके आंसर शीट से मैच करके, आपके जो भी आंसर होंगे उनसे मैच करके वो अपने आप को जज कर ले, बट आंसर तो देते ही नहीं है। अब यहाँ पे इतने सवाल गलत होते हैं, इतने सवाल गलत होते हैं कि क्या बताएं। मतलब हम भी पेपर सेट करते हैं, टेस्ट लेते हैं, इतनी गलतियां तो कभी नहीं होती। पेपर देने से पहले, स्टूडेंट के हाथ में जाने से पहले दस से बीस बार चेक किया जाता है, ये तो मिनिमम है। कितने डिपार्टमेंट्स होते हैं, कितनी चीजें होती हैं, तब जाके चेक किया जाता है। और ये तो पूरा कमीशन है, पूरा प्रॉपर फॉर्मेट है, उसके बाद भी क्वेश्चन गलत होते हैं। अब अति कब होती है? एक तो क्वेश्चन आपने गलत किया तो आपको क्या करना चाहिए, आपने पांच क्वेश्चन गलत किया, दस क्वेश्चन गलत किया, तो स्टूडेंट को आपको क्या करना चाहिए कायदे से कि आप ये रिलीज कर दो एक नोटिस कि भाई इतने क्वेश्चन गलत हुए हैं इस पेपर में, सो हम बच्चों के दस मार्क्स पांच मार्क्स बढ़ा के ऐड करेंगे। नहीं, हम ये नहीं करेंगे। क्या करेंगे, हर बच्चे से हर बच्चे से हम लेंगे सौ रुपये, हर बच्चे से हम लेंगे सौ रुपये हर क्वेश्चन के लिए, और उसके बाद उसको ठीक करेंगे। और ऐसा नहीं है कि ओ टी पी वाला कुछ फॉर्मेट लगा लें कि भाई एक क्वेश्चन के लिए एक बार सौ रुपये आ गए तो हम दोबारा नहीं लेंगे, उस क्वेश्चन को लॉक कर देंगे कि हाँ इस क्वेश्चन के लिए चार पैसे आ चुके हैं, रिप्रेजेंटेशन इस पेपर का इस क्वेश्चन का लग चुका है। ये नहीं करेंगे, हर बच्चे से उसी एक क्वेश्चन के लिए सौ सौ रुपये लेंगे। ये मतलब क्या है, ये कौन सा प्रोसेस चल रहा है? नोटिफिकेशन आई, बच्चा जिम्मेदार, पेपर इजी आया, स्टूडेंट जिम्मेदार, उसमें क्वेश्चन गलत आए उसमें भी स्टूडेंट जिम्मेदार, ज्यादा सॉल्व कर दिया उसमें भी स्टूडेंट जिम्मेदार। मतलब क्या है ये, आप अपनी जिम्मेदारी कब लोगे? सो, इसीलिए ये हैशटैग दिया गया है। ये हैशटैग आपको पच्चीस फेब को ग्यारह बजे ट्वीट रीट्वीट करते रहना है और रुकना नहीं है। ऐसा नहीं कि सिर्फ पच्चीस को, पच्चीस के बाद भी करते रहना है, कल परसों डेली डेली करना है, डेली, जब तक इसका कोई सोल्यूशन ना निकल जाए। अच्छा, अब C G L की बात कर लेते हैं। C G L में क्या हुआ, पेपर पंद्रह को हुए, सोलह को हुए और अठारह को हुए, तीन डेट में एग्जाम्स हुए। ये पंद्रह और सोलह के जो क्वेश्चन थे ऑलमोस्ट सेम थे, चलो वहां पे कॉम्प्रोमाइज कर लो, एडजस्ट कर लो। बट ये जो अठारह का पेपर था, भाई साहब इस अठारह के पेपर ने तो जान ले ली बच्चों की, सच्ची बताऊं स्टूडेंट्स की तो जान ले ली। इस अठारह के पेपर को इतना इजी था, इतना इजी था, मतलब इस लेवल का, इस नर्सरी के लेवल का पेपर था, इस के जी के लेवल का पेपर था कि स्टूडेंट ने अच्छा खासा मार्क्स यहाँ पे सॉल्व किया, एक सौ नब्बे एक सौ पंचानवे स्टूडेंट सॉल्व करके आए हैं। और जब लिस्ट आई है, जब रिजल्ट आया है, सो इन बच्चों का सिलेक्शन नहीं है, इनका लिस्ट में नाम नहीं है। का है भैया? तो normalization लगाया गया है, normalization है, normalization की वजह से आपका नाम नहीं है, मतलब आपकी गलती है कि आपके शिफ्ट में पेपर इजी आ गया, इसीलिए आपका सिलेक्शन नहीं होगा। जिस भी स्टूडेंट ने अठारह तारीख को एग्जाम दिया है वो सभी घर जाके सबके माता पिता ने पूछा होगा, क्योंकि हर माता पिता की उम्मीद होती है और वो कुछ उम्मीदों के साथ बच्चों को पढ़ने के लिए भेजते हैं, प्रिपरेशन करवाते हैं। स्टूडेंट जब प्रिपरेशन करना स्टार्ट करता है तो कुछ उम्मीदों के साथ स्टार्ट करता है कि मैं इस एक साल में, दो साल में उस लेवल पे पहुंच जाऊंगा, अपनी आर्थिक अवस्था को सुधारूंगा। बहुत सारी चीज़ें होती है, बहुत सारी उम्मीदें होती है, क्योंकि ये जो प्रिपरेशन करने वाले बच्चे हैं ना, कोई बड़े लोगों के बच्चे नहीं है, कोई अपर क्लास का बच्चा नहीं है, कोई अपर क्लास का बच्चा नहीं है। यहाँ जो प्रिपरेशन करने आता है, जो भी इस एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहा है, वो सभी लोअर मिडिल क्लास और मिडिल क्लास के बच्चे हैं, लोअर क्लास के बच्चे हैं। वो स्टूडेंट्स हैं जो दिन रात बारह बारह घंटे लाइब्रेरी में बैठ के पढ़ाई करते हैं, सिर्फ एक सिलेक्शन के लिए। कोई उनको लैविश लाइफ नहीं चाहिए होती है, मंथली की सैलरी चाहिए होती है जिससे वो अपना सिंपल सा सादा जीवन यापन कर ले, बस वही चाहिए होता है। और उनके साथ हम क्या करते हैं, ये लगाते हैं normalization.
normalization में एक सौ नब्बे वालों का रिजल्ट नहीं आया है। जिसने एक सौ बीस किया था अटेम्प्ट पंद्रह सोलह में, पंद्रह सोलह की डेट में, जिसका भी एग्जाम पंद्रह सोलह का था, उन्होंने उनके अगर एक सौ बीस भी मार्क्स हैं तो उनका लिस्ट में नाम है। अठारह तारीख को जिन्होंने एक सौ नब्बे लाया है उनका लिस्ट में नाम नहीं है। कहाँ की मतलब कि ये इंसाफ है, कौन सा इंसाफ है? इसको कैसे कोई जस्टिफाई कर रहा है? normalization का कोई रोल ही नहीं है, कुछ भी नहीं है उसमें, मार्क्स मार्क्स नहीं दिए गए हैं, सिर्फ रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया है कि आप पास हो फेल हो, बस, कोई मार्क्स नहीं दिया गया है। अब मार्क्स इसलिए नहीं दिया गया है कि भाई चार पांच महीने बाद तो बच्चे शांत हो जाएंगे, स्टूडेंट शांत हो जाएंगे, दूसरे एग्जामों में बिजी हो जाएंगे। क्यों नहीं दे रहे भाई? दो क्लियर करो, एटलीस्ट पता तो चले कि कौन से बेसिस पे normalization हुआ है। अठारह तारीख को जो भी बच्चा एग्जाम देने गया होगा, जो भी स्टूडेंट एग्जाम देने गया होगा, घर से उसके माता पिता जब वो एग्जाम देके वापस घर लौटा होगा ना, माता पिता ने पूछा होगा बेटा कितने सॉल्व करके आए, कैसा रहा पेपर? उसने कहा होगा पापा इस बार पेपर बहुत अच्छा गया है, उम्मीदें तो है निकल जाएंगी। सोचो उसका मनोबल कितना टूटा होगा जब लिस्ट में उसका नाम नहीं होगा, कितना टूटा होगा उसका मनोबल। ये किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी? आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है ना। मतलब रिस्पॉन्सिबिलिटी कोई लेना ही नहीं चाहता है, कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना ही नहीं चाहता है, कोई नैतिकता, कोई एथिकल, ऐसा लगता है कि कोई एथिकल वर्ड और कोई नैतिकता इन कुछ लोगों की डिक्शनरी में है ही नहीं। अगर होते तो आज ये हाल नहीं होता और युवा मतलब दो सौ नंबर ला के भी बेरोजगार नहीं घूम रहे होते। मतलब ये तो हद हो गई, हद हो गई भाई, हद हो गई। जब normalization आया था तो कहा गया था अच्छे के लिए है, अच्छा होगा normalization से, बट ये तो धांधली हो रही है भाई, तो धांधली कहेंगे इसको और क्या कहेंगे। अगर कोई स्टूडेंट एक सौ नब्बे ला के क्वालिफाई नहीं कर पा रहा है तो ये तो धांधली है, फिर ऐसा normalization किस काम का, हटाओ इसको, स्क्रैप करो। मतलब ये कौन सा सिस्टम है स्टूडेंट के स्किल सेट को चेक करने का? मतलब कैसे आप स्किल सेट एक स्टूडेंट का चेक कर सकते हैं इस बेसिस पे कि उसके सेशन में अगर इजी क्वेश्चन आए तो इसमें उसकी कोई गलती नहीं है। ओके, अब थोड़ा सा ये लिस्ट यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा ना, ये लिस्ट आप देख लीजिए। यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे ये U R category, general category and ये O B C. बेसिकली मेनली यही दो कैटेगरी होती है जो एग्जाम में बैठती है, जिसकी मेजॉरिटी होती है। बाकी सब कैटेगरी भी होती है बट कम होती है, मेजॉरिटी जनरल और ओ बी सी की होती है। अब यहाँ पे देखो टीयर टू का कट ऑफ है, टीयर टू का कट ऑफ जनरल का देखो पाँच सौ अट्ठाईस गया है, पाँच सौ अट्ठाईस, और ओ बी सी का कट ऑफ देखो चार सौ अठहत्तर। मतलब इतना डिफरेंस, इतना डिफरेंस कैसे हो सकता है? पचास नंबर का डिफरेंस कैसे हो सकता है? और ये कैसे कोई जस्टिफाई कर सकता है पचास नंबर का डिफरेंस? सी, रिजर्वेशन ज़रूरी है, आरक्षण ज़रूरी है, क्योंकि बहुत से ऐसे पिछड़े वर्ग हैं जहाँ पे आरक्षण की ज़रूरत है, एक्चुअली में ज़रूरत है। सो, इसके अगेंस्ट कोई नहीं है कि आरक्षण मत दो, ये मत दो, वो मत दो, दो क्योंकि ज़रूरत है, दो।
बट इतना भी मत करो, इतनी भी अति मत करो, इतना भी नाइंसाफ़ी जनरल के बच्चों के साथ मत करो कि उनको अपने जनरल होना अभिशाप लगने लगे, मत करो इतना। दो हज़ार अठारह में अगर दो हज़ार अठारह की बात करें सो जो ये कट ऑफ गई थी ये चार सौ तैंतीस थी, ओके, एंड चार सौ तैंतीस थी, तो चार सौ अट्ठाईस और चार सौ तैंतीस, पाँच सौ अट्ठाईस और चार सौ तैंतीस में अराउंड पचानवे का डिफरेंस है, ठीक है। ओ बी सी के लिए जो दो हज़ार अठारह थी उसमें कट ऑफ चार सौ थी, मतलब अठहत्तर मार्क्स का डिफरेंस है, ठीक है। दो हज़ार अठारह में इतना डिफरेंस था, दो हज़ार उन्नीस में इतना डिफरेंस कैसे हो सकता है? दो हज़ार अठारह में अप्रॉक्स तैंतीस मार्क्स का डिफरेंस है, तैंतीस मार्क्स का ही डिफरेंस है, और दो हज़ार उन्नीस में पचास कैसे हो गया? कौन इसको जस्टिफाई करेगा? How it is justifiable यार, कैसे कोई जस्टिफाई करेगा? मुझे यही नहीं समझ आ रहा है। मतलब जनरल का बच्चा क्या करे, अपनी जान दे दे? मैं बता रही हूँ ना, यहाँ पाँच सौ अट्ठाईस कट ऑफ गई है और इसमें जिनका पाँच सौ पैंतालीस भी है ना मार्क्स, उनका लिस्ट में नाम नहीं है, सिलेक्टेड नहीं है वो। किसकी वजह से? इस normalization की दया की वजह से उनका लिस्ट में नाम नहीं है। पाँच सौ पैंतालीस लाने मतलब आ, आ, क्या बोलते हैं, छह सौ में से पाँच सौ पैंतालीस लाया उन्होंने, बट फिर भी उसका लिस्ट में नाम नहीं है। मतलब ये कैसा स्टूडेंट के स्किल सेट को चेक करने का सिस्टम चल रहा है कि पाँच सौ पैंतालीस, छह सौ में पाँच सौ पैंतालीस लाके भी उसका लिस्ट में नाम नहीं है। फिर जनरल की तो फिर नोटिफिकेशन निकालने से पहले वहीं पे लगा दो कि भाई एक स्टार का मार्क्स दे दो और वहाँ पे लिख दो कि जनरल वालों अपना देख लो एग्जाम का, तुम्हारा छह सौ में से छह सौ नंबर ला के भी तुम्हारी सिलेक्शन होगी कि नहीं, इसकी कोई गारंटी नहीं है। पाँच सौ पैंतालीस मार्क्स का मतलब समझ में आता है कि वो स्टूडेंट ने कितनी मेहनत की होगी, कितना प्रैक्टिस किया होगा, कितनी पढ़ाई की होगी। पाँच सौ पैंतालीस अगर ला रहा है उसके बाद भी उसका सिलेक्शन नहीं हो रहा है। ये तो टीयर वन है, सॉरी टीयर टू है, टीयर टू है तब ये हाल है। टीयर थ्री में तो ये डिफरेंस और बढ़ेगा, टीयर थ्री में तो ये डिफरेंस और बढ़ेगा। फिर जनरल वालों को कह दो भाई तुम्हारे लिए जॉब नहीं थी लेना। जब बच्चे प्रिपरेशन किया करते थे तो बड़े बुजुर्ग कहा करते थे भाई तुम जनरल कैटेगरी से हो, तुम्हें ना सौ में से सौ नंबर लाने हैं, इतनी पढ़ाई से नहीं होगी तुम्हारी, तभी तुम्हारा कुछ हो सकता है, अदरवाइज तुम सरकारी जॉब के सपने छोड़ दो। और ये आज सच दिख रहा है कि सौ में से सौ लाने पे भी सरकारी जॉब के सपने क्या वो दूर दूर तक ही नहीं है, बच्चे का सिलेक्शन ही नहीं हो रहा है, लिस्ट में नाम ही नहीं है। अब बताओ कोई स्टूडेंट सौ में से दो सौ कैसे लाएगा? अब बताओ, उसका भी कोई रास्ता बताओ। अगर आपके पास उसका कोई ऑप्शन है, कुछ रास्ता है कि एक जनरल कैटेगरी का बच्चा सौ में से दो सौ कैसे लाए, बताओ आप।
शायद उसके भी तैयारी कर रहे, उसके लिए भी पढ़ना स्टार्ट करें। सिंपल सी बात है, कोई भी कैटेगरी का बच्चा जब प्रिपरेशन स्टार्ट करता है, चाहे वो कोई भी कैटेगरी का हो, एस सी हो, एस टी हो, ओ बी सी हो, माइनॉरिटी हो, you are हो, जनरल हो, कोई भी कैटेगरी का हो, जब भी कोई भी स्टूडेंट प्रिपरेशन स्टार्ट करता है तो कभी वो ये सोच के नहीं पढ़ता है कि मेरी कैटेगरी का कट ऑफ ऑलमोस्ट ये जाता है, मुझे इस लेवल का पढ़ना है। कभी नहीं कोई स्टूडेंट करता है। हर स्टूडेंट जब प्रिपरेशन करता है तो वो यही सोच के प्रिपेयर करता है कि मुझे सौ में से सौ नंबर लाने हैं, हर स्टूडेंट। लेकिन जनरल का स्टूडेंट जब प्रिपरेशन करता है ना तो उसके back of the mind, subconscious mind में चलता रहता है, भाई मेरे सौ में से दो सौ नहीं आए ना तो फिर मेरा तो कुछ नहीं हो पाएगा। अभी तो वो दो सौ में से दो सौ भी ला रहा है तो कुछ नहीं हो रहा है, क्या करेगा वो। यहाँ पे ना बहुत सारे बुद्धिजीवी लोग अब आएंगे और वो कहेंगे कि भाई हर किसी को सरकार सरकारी नौकरी थोड़ी देगी, गवर्नमेंट government job थोड़ी देगी। भाई कौन कह रहा है कि सिर्फ government job दो, प्राइवेट सेक्टर में ही दो, प्राइवेट सेक्टर में ही कुछ रास्ता बताओ, वहाँ भी बुरे हाल है, वहाँ भी बुरे हाल हैं। अगर एक कैंडिडेट का, एक स्टूडेंट का उसकी डिग्री के अकॉर्डिंग उसको जॉब नहीं मिल रही है, मतलब वो अनएम्प्लॉयड है, वो इसीलिए बस कमा रहा है, आठ दस हजार अगर कमा रहा है तो अपना जीवन यापन कर रहा है। भाई जिएगा, भूख लगती है, खाना तो खाएगा, भूख तो लगती है, भूख को कोई बंद कर सकता है क्या? प्राइवेट सेक्टर का भी वही हाल है, कोई इतना अच्छा नहीं है। जब एक बीटेक किया हुआ और एमटेक किया हुआ स्टूडेंट बीस हज़ार और पंद्रह हज़ार की जॉब में प्राइवेट सेक्टर में जा रहा होता है, उसमें भी उसका वर्क प्रोफाइल उसके एजुकेशन के हिसाब से, उसकी डिग्री के हिसाब से नहीं होती है ना, तो उसका दिल अंदर से रोता है और वो सोचता है कि मैं जॉब कर रहा हूँ जीने के लिए, बट मैंने इसके लिए पढ़ाई नहीं की थी। दिल रोता है उन बच्चों का, उन उन स्टूडेंट्स का। जॉब का मतलब ये नहीं होता कि कुछ भी काम करो, आपकी डिग्री एजुकेशन के हिसाब से आप जॉब मिलना चाहिए, तभी वो एम्प्लॉयड कहलाता है और तभी कहा जाएगा कि देश में एम्प्लॉयमेंट है। अदरवाइज तो एम्प्लॉय unemployment ही है। और unemployment अभी तो मतलब उसकी चरम लेवल ही पार कर चुकी है, पिछले चालीस पैंतालीस सालों का रिकॉर्ड तोड़ चुका है बेरोजगारी, इस हाल में unemployment पहुंच चुका है। इतना unemployment तो कभी नहीं रहा है। और प्राइवेट सेक्टर, बहुत सारे लोग प्राइवेट सेक्टर प्राइवेट सेक्टर की बात करते हैं, जिनको कुछ भी नहीं पता है प्राइवेट सेक्टर के पी के बारे में। हर कोई आ, क्या बोलते हैं आई I am और आई I T से नहीं पढ़ा हुआ है यहाँ पे, ठीक है ना। तो अब जिनके बच्चे विदेशों में पढ़ने जाते हैं उनको क्या पता होगा इसकी तकलीफ, कि जॉब लेने की तकलीफ क्या होती है, क्या पता होगा। हर कोई बिजनेसमैन का बच्चा नहीं है। यहाँ पे मैं गवर्नमेंट और क्या बोलते हैं पब्लिक सेक्टर और प्राइवेट सेक्टर का डिफ्रेंसिएशन नहीं बता रही हूँ, सिंपल सा बता रही हूँ कि दो हज़ार सत्रह में जो पूरी जो जॉब क्रिएट हुई थी वो चार सौ सात थी मिलियन, चार सौ सात मिलियन। दो हज़ार अठारह में जो ये जॉब क्रिएट हुई थी वो हुई चार सौ पाँच मिलियन, ठीक है। और दो हज़ार उन्नीस में जो जॉब क्रिएट हुई वो थी चार सौ मिलियन। अब ये मुझे इंक्रीजिंग ऑर्डर में तो दिख नहीं रहा है, अगर किसी को दिख रहा हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओ कि ये इंक्रीजिंग ऑर्डर में है मैडम, आप तो गलत डेटा बता रहे हैं, इंक्रीजिंग ऑर्डर में तो दिख नहीं रहा है। ये अगर मुझे दिख रहा है तो ये तो मुझे डिक्रीजिंग ऑर्डर में ही दिख रहा है। यहाँ पे मैंने दो हज़ार बीस नहीं ऐड किया, दो हज़ार बीस अगर ऐड कर लेंगे तो फिर उनका रोना स्टार्ट हो जाएगा कि कोविड था, कोरोना था, तो उसको पहले ही अलग कर दो, ठीक है, इसकी बात ही नहीं करनी है। दो हज़ार सत्रह से उन्नीस के बीच में ऑल ओवर सारी चीज़ें मिला के, सारा एम्प्लॉयमेंट मिला के, हाँ, public sector, private sector, unorganised sector, organised sector, सब सब मिला के इतनी जॉब क्रिएट हुई है। और आप फिर आप कहते हैं कि प्राइवेट सेक्टर में जाओ, कहाँ जाएगा इंसान? एटलीस्ट रास्ता बताओ, रास्ता बताओ कि क्या करना है। ग्रेजुएशन अगर स्टूडेंट ने किया है तो वो किस फील्ड में जाए, किस में जाए, क्योंकि अब यहाँ पे तो government job में तो ये ऐसी चीज़ें चल रही हैं, यहाँ पे तो जॉब मिलने से रही। सो एटलीस्ट कुछ रास्ता बताओ जिससे उस रास्ते पे स्टूडेंट जाए और वहाँ पे जॉब करे। R R B N T P C की तो अभी बात क्या करनी है भाई। फॉर्म कब भरे गए? दो साल ढाई साल बाद इतनी जद्दोजहद करके उसकी एग्जाम डेट रिलीज हुई, एग्जाम स्टार्ट हुए हैं। अब एग्जाम भी पंचवर्षीय योजना में चल रही है, छह महीने तक एग्जाम ही चल रहा है, मतलब ये एग्जाम जून तक चलने वाला है। उसमें भी इतना प्रॉब्लम है कि किसी स्टूडेंट के पास कोई भी इंफॉर्मेशन, कोई भी नोटिफिकेशन कुछ भी नहीं गया है, एक मैसेज, मेल कुछ भी नहीं गया है। हम डिजिटल इंडिया की बात करते हैं और डिजिटल इंडिया में स्टूडेंट के पास मेल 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 मैसेज कुछ भी नहीं गया है कि उसकी एग्जाम कब है, किस महीने में है। इससे अच्छा तो ऑफलाइन था, कम से कम हार्ड कॉपी कॉल लेटर तो आता था, पोस्ट के जरिए आता था या नहीं आता था। इनकेस दूर दराज वाले लोगों का नहीं आता था तो वो ऑनलाइन डाउनलोड करते थे। यहाँ तो सब चीज़ ऑनलाइन हो चुका है, उसके बाद भी एक इन्फॉर्मेशन नहीं है स्टूडेंट के पास कि उसका पेपर मार्च के महीने में है कि जनवरी के महीने में था कि जून के महीने में है, नहीं है स्टूडेंट को पता। वो गूगल पे जाता है, सर्च करता है लिंक, वहाँ पे जाके अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालता है, चेक करता है उसका एग्जाम है कि नहीं है। अब एग्जाम उसके निकल गई कि हो गई भगवान जाने, लेकिन ऐसे ही कर रहे हैं क्योंकि कोई नोटिफिकेशन ही नहीं है, कोई इन्फॉर्मेशन ही नहीं दी गई है। हम एक सिम भी खरीदते हैं ना तो उसकी नोटिफिकेशन हमको अल्टरनेट नंबर पे आती है, और फॉर्म भरा है हमने, करियर डिपेंडेंट है और इसकी कोई नोटिफिकेशन नहीं है, तो इसकी तो बात ही क्या करें। अभी ये सी बी टी वन चलेगा ये छः महीने साल भर, और उसके बाद फिर C B T two C B T two चलेगा। ऑलरेडी दो से तीन साल इस नोटिफिकेशन को हो चुके हैं। अभी ये प्रोसेस होते होते कितने साल होंगे किसी को नहीं पता है, फाइनल होगा भी कि नहीं किसी को नहीं पता है, किसी को नहीं पता है। बिहार एसएससी दो हज़ार चौदह से दो हज़ार चौदह, it's been a long time, आप समझ सकते हो, it's been a long time. दो हज़ार चौदह का मतलब समझ में आता है? अभी तक कुछ भी अता पता नहीं, कुछ भी अता पता नहीं है कि पेपर का क्या हुआ है। कहीं वही हाल ही R R B N T P C का ना हो जाए। कितनी आखिर वो Twitter का कैंपेन चली तभी तो इसकी एग्जाम डेट भी आई। अब ये एग्जाम डेट खींचे जा रहे हैं, खींचे जा रहे हैं, खींचे जा रहे हैं छः महीने तक। लगता है अगले अभी जो आने वाली चुनाव है उस उसका मुद्दा यही रहने वाला है, इसी पे चुनाव लड़ने वाले हैं। कुछ समझ में नहीं आता है कि मतलब स्टूडेंट्स का भविष्य कहाँ जा रहा है, इससे किसी को कोई मतलब नहीं है। अपना अपना सब देख लो, ऐसा हो गया। अब अपना अपना भी देखने के लिए क्या करेंगे भाई, ठीक है। तो आपको याद रखना है हैशटैग मोदी अंडरस्कोर रोजगार दो, ये आपको पच्चीस फेब को ग्यारह बजे से ट्वीट करना है, रिट्वीट करना है। मैं बार बार बोल रही हूँ, अगर आपका अकाउंट नहीं है मेक श्योर आप अपना अकाउंट बना लें, ठीक है। सिर्फ आप स्टूडेंट हैं इसलिए आप ट्वीट ना करें, अपने दोस्तों से भी करवाएं, घर वालों से भी करवाएं, माता पिता से भी करवाएं। आपके घर में कोई प्रिपरेशन करता हो नहीं करता हो उससे आपको कोई मतलब नहीं होना चाहिए। हर कोई ट्वीट करें, क्योंकि ये सिर्फ आज के स्टूडेंट्स के लिए नहीं है, आने वाली भी जो जनरेशन है ना, जो इस प्रिपरेशन में आना चाहेंगी उनके लिए भी है। सो, ये प्रोसेस स्ट्रीमलाइन होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। सो ट्वीट रिट्वीट आप करते रहिए। Twenty five fifth Feb eleven o'clock याद रखना है। ओके, अगर आप Twitter विजिट कर रहे हैं या किसी भी सोशल मीडिया पे हैं तो आपने देखा होगा ये जो पोएम है, ये जो पोएट्री है, ये कुछ लाइनें हैं, काफ़ी लोगों ने शेयर किया है। सो, मुझे बहुत पढ़ के अच्छा लगा। सो, मैंने पूरा पैरा नहीं इंक्लूड किया है, जो पैरा मुझे अच्छा लगा बस वही मैंने इंक्लूड किया है। सो, यहाँ पे जिन्होंने भी लिखा है I think उन्होंने एक पूरा प्रॉपर वे में जो चीज़ें चल रही है उसको एक पोएम के रूप में बहुत अच्छे से दर्शाया है और जो मुझे पढ़ने में बहुत अच्छा लगा तो इसलिए मैंने इंक्लूड कर दिया है। सो, यहाँ वो लिखते हैं, भर्ती निकले तो इम्तिहान नहीं, परीक्षा हो तो परिणाम नहीं, परिणाम निकले तो ज्वाइनिंग का नाम नहीं, आखिर क्यों युवाओं का सम्मान नहीं, क्यों हर भर्ती पंचवर्षीय योजना है, किस नए भारत की ये परियोजना है, कैसी ये परीक्षा प्रणाली है, आपने युवाओं की छीन ली जवानी है, क्यों पेपर में गलत सवाल डालते हो, फिर सौ सौ रुपए का व्यापार करते हो, रैंक लिस्ट का नहीं प्रावधान करते, वेटिंग लिस्ट का कहीं नहीं समाधान करते, साहब दो चार हो तो बोलूं, अरे आप तो जुल्मों को हजार करते हो, युवाओं से भी कुछ कहना है, अब और नहीं सहना है, बुलंद अपनी आवाज करो, आज कुछ ऐसी हुंकार भरो, आ जाए चाहे सैलाब अब, रुकना नहीं झुकना नहीं, अपने हकों का करना है हिसाब अब। ये पंक्तियां मुझे बहुत अच्छी लगी, बहुत दिल को छुई और तो इसलिए मैंने इंक्लूड किया था। इसमें और एक दो पैरा है, तो आपको कंप्लीट अगर ये पोएम चाहिए तो आप Twitter पे चले जाइए, वहाँ पे भी मैंने ट्वीट किया है और मैंने Instagram पे भी डाला है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ पे आप चेक कर लीजिए और आप चेक कर सकते हैं। ओके, ये चीज़ आपने हर जगह सुनी होगी, अति सर्वत्र वर्जित, बड़े बुजुर्गों से आपने सुना होगा, अति सभी जगह वर्जित है, उतना ही अत्याचार करो जितना लोग सह सकें। अति का परिणाम हमेशा हानिकारक होता है। पता नहीं लोग क्यों नहीं समझते हैं। स्टूडेंट अपनी पूरी जवानी प्रिपरेशन में गवा देते हैं, फिर कब वो अपनी जीवन शैली जिएंगे, मतलब किसी को इसकी कोई चिंता नहीं है। जो देश का युवा है वो कहाँ जा रहा है इसकी किसी को कोई परवाह ही नहीं है। I think वो समय आ चुका है कि अपनी चीज़ों के लिए आपको आवाज़ उठानी होगी, क्योंकि आप कोई गलत चीज़ नहीं कह रहे हैं। लाइक like, अगर मुझे कुछ चाहिए तो मैं अपने पड़ोसी को नहीं कहूँगी, अपने माता पिता को कहूँगी कि मुझे ये चाहिए। अब वो उसके हिसाब से देखेंगे कि कितना सही कितना गलत है, देना चाहिए नहीं देना चाहिए, तो वो मुझे बताएंगे कि हाँ तुम्हें इतना मिलेगा इतना नहीं मिलेगा। सो हम भी तो वही कर रहे हैं Twitter के ज़रिए, जस्ट हम अपने जो देश के प्रधानमंत्री हैं उन तक ये बात पहुंचा रहे हैं, क्योंकि शायद उन तक ये बात अभी तक पहुंची नहीं है, जो उनके पी एम ओ के लोग हैं उन्होंने नहीं पहुंचाया है। सो ये शायद ये देख के ये बात उन तक पहुंच जाए और इसका वो समाधान करें। अब हम ये बात लेके चाइना तो नहीं जाएंगे, लंदन तो नहीं जाएंगे, हम तो यहीं पे बात करेंगे, अपने देश की बात है, अपने पी एम से बोलेंगे। सो हम वही कर रहे हैं। तो सिंपल आपको करना है हैशटैग मोदी अंडरस्कोर रोजगार अंडरस्कोर दो, सब स्मॉल में होना चाहिए, सब स्मॉल में होना चाहिए, ये आपको याद रखना है, ठीक है। कब करना है? Twenty fifth Feb eleven o'clock. So ये आप ध्यान रखें और जितना ज़्यादा हो सके ट्वीट रिट्वीट आप करते रहिए और इस कैंपेन को सक्सेसफुल बनाना है। Okay, so that's all for today. आज के लिए इतना ही। आज कोई भी LIKE SUBSCRIBE के लिए मैं आपको अपील नहीं करूंगी। आपको अच्छा लगे तो आपको जो करना है करिए, बस ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इस वीडियो को SHARE करिए। जितने ज़्यादा लोगों तक आप SHARE कर सकते हैं SHARE करिए, सो that कि ये आवाज़, ये जो प्रॉब्लम्स है ये लोगों तक पहुंचे, लोग ये जाने कि ये प्रॉब्लम चल रहे हैं। और सिर्फ ये वीडियो नहीं, आप यूट्यूब पे जिनकी भी वीडियो देख रहे हैं, जो भी टीचर वीडियो बना रहे हैं, जो भी आपको सपोर्ट कर रहे हैं, जो भी टीचर इस कैंपेन को सपोर्ट कर रहा है, आप सभी की वीडियो को SHARE करिए, ज़्यादा से ज़्यादा SHARE करिए, सो that ये बात बैठे लोगों तक पहुंचे और उनको समझ आए कि गलत हो रहा है, लोगों के साथ गलत हो रहा है, बच्चों के साथ, बच्चों के भविष्य से खेला जा रहा है, तो ये वहां तक पहुंचे। बस यही मैं अपील करती हूँ। धन्यवाद, thank you, जय हिंद, जय भारत।